पूजनिक परमपिता शह सतनामजी महराज दी पवित्र याद विच एंतवार नू देश विदेश विच विशेश लोडवंद वाले निशक्त जन्त, मंदबुद्धी, दिव्यांग महिला अते पुर्शा नू सर्दी देबचाली गरम कपड़े अते फल्फूर्ट दियां कि देश विदेशा विच नामचर्चा मां दा आयोजन करके लखा लोडवंदा नू फूरूट किता बिसकुर समेथ गरम कपड़े आदी वंडे गए इसे कड़ी विच जिला सरसा दे बलाक कल्यान नगर उपकार कलो नी शाह सतनामजी नगर दे डेरा श्र दालुआं वल्लों शेर दे पाइक नहीं आश्रम, फुष्ट आश्रम अते दिशा विच जाके पांसो तुवद लोका नू गरम कपड़े अते फूरूड दियां कितना वित्रित किती हैं। इसे बाद डेरा अनुआयाने हसारोड स्तित दिशा विच जाके निशक्त जन अते विशेश महिलामा अते बच्यानू गरम कपड़े अते खाद समागरी वंडी। अंत विच सासंगत ने कोश्ट आश्रम विच जाके कोश्ट रोगियानू वी फालफरूड दी टोक्रियां जाके कोश्ट करने सानुकार पेच जो असी काश्रम विच जाके कोश्ट करने सी कार जाना है पर्शान है गिया जदो कुई आंदाना खुशी मिल दिये इस करके असी तव अट बहुत बहुत करते हैं जिनने भी साड़े को लाए सजन मिततर पैना यां सानू बहुत चंगा लगा नहीं इनना था काम बहुत वदिया लगा मैंनू एक पेश हारां दा कुछ पर जाना ने उन नमास ते किता वो चंगी गाला करना चाहिए था एननानों की बलकि सारी दुनिया नूहीं करना चाहिए जिना दा कोई नी हुंदा परमात्मा किसे ना के से लूता उनू पेश दा ही औनना दी सेवा कर नमास ते पो सगदेना दा भी कोई पिछले जनम दा क्रेक्शन होएगा जेड़े आज जेत्थे आए साथ को आज शाह सतनाम जी ग्रीनस वेलफेर पोर्स विंग द्वारा संत डाक्टर गुर्मीत राम रहीं सिंग जी की प्रेरना पर चलते हुए मंद बुद्धी वेल अचार गरीब लोगों को गरम बस्तर और फ्रूट की किट किटे बांटी जा रही हैं ताकि इनको भी सर्दी से इनकी बचाव हो सके आज कल्यान नगर ब्लोक कारकलोनी ब्लोक और यह आप पांसों के करीब किटे बांट रहे हैं और यह जादे मुर्शिद का महिना है यह पूरा महिना मानुता बलाई के कारे करते हुए ही इन पे चल हुआ है अर जैसे फ्रूट की टोक्री दिये घरम कपड़े धे थी थथे अनको देने के लिए अनुको धिन पर मतलैं कि जरुरूत मंदों की मदद करो और जैसरे को जरुत मंद ऑगए हुग हुग है और जैसे मन्द मुद्दीन हो गए उनकी सेवा करने के लिए हम लोग आए हमारे सद्गुर्ण ने हमेशा से यही दिखाया कि गरीवों कि और मतलब जो जुरूत मंद है उनकी सेवा करके हमें जबर चड़के आगे निकले हमें बहुत खुशी मिलती है यह काम सेवा करके और हमार 35 कार्या उन्होंने चलाए उन्ही के तहट आज हम भाई कनाया आश्रम में आये हैं और यहां पर मंद भुद्दी जीवों को गरम कंबल बांटे हैं और फ्रूट किट दिये जिसे ऐसे काम करके हमें बड़ी खुशी मिलती है और यह सारी प्रेरना हमें अपने गुरू जी स सब्सक्राइब करें सच कहूं और बेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपडेट